Hello everyone, class first, page number 121, revision station, look at the picture and fill in the blanks, यहाँ पर आप picture देखिए और जो blanks दिये गए हैं, वो आपको फिल करने हैं, ओके? The pencil is longer than the eraser by DashMastyx, pencil erasor से कितनी लंबी है? एक mastyx के कितनी बराबर लंबी है? यह कितनी mastyx लंबी है? एक mastyx कितना बड़ा है? तो pencil उसे कितनी बड़ी है? कितनी mastyx और लगेगी? कि pencil उतनी longer है उससे, ओके? तो एक match sticks, यहाँ पर एक match sticks कितना तो रबड है इसका eraser है ये वो three match sticks और लगी है जितनी बढ़ी ये है, three match sticks और बढ़ी है ये तो ये इसका सही answer होग option C, three match sticks okay, eraser by three match sticks यहाँ पर picture देखिये, ये pencil है और यहां पर marbles रखे हुए हैं balance में यहां marbles रखे हैं यहां 5 marbles है यहां एक pencil है यहां mango है और यहां पर 8 marbles है यहां पर book है और यहां पर भी marbles है कितने हैं यहां पर गिनना मुश्किल है थोड़ा वोगी बहुत छोटे-छोटे बने हैं A. the mango weight dash marble mango का weight कितना है कितने marbles के बराबर है यहाँ पर दिया गया है 8 marbles है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 marbles के बराबर 1 mango है तो B option correct है B the lightest object is the यहाँ पर सबसे छोटा सबसे हलका object कौन सा है pencil, mango, book तो इन तीनों में pencil सबसे हलका object है A option is correct 3, look at the pictures and answer the questions यहाँ पर pictures देखिए और इन questions के answer आपको देने है यहाँ पर cup है यह bowl है और यहाँ pond है the one having the maximum capacity among X, Y and Z is यहाँ पर maximum capacity किसकी है maximum means ज्यादा से ज्यादा ज्यादा से ज्यादा है capacity किसकी है जिसमें ज्यादा आएगा X की है Y की है या Z की है तो किसकी है Z की maximums ज्यादा होता है एक कप में भी जादा नहीं आएगा, एक कप पानी या एक कप मिलक आएगा, बाउल में भी सबस्यादा कैपसिटी किसकी है, पॉर्ण की है, तो C option is correct, B, the one having the minimum capacity among X, Y and Z is, यहाँ पर पूछा गया है कि minimum capacity किसकी है, minimum में सबसे कम, कम से कम कैपसिटी किसकी है, तो X की है, सबसे capacity सबसे कम है, तो यह आपका homework है, इसको आपको बुक में ही फिल करना है, need and clean handwriting में आपना homework कर लीजेगा, thank you